चलिए दोस्तों, मैं आपके साथ बहुत दिनों बाद वीडियो में मिल रहा हूँ। मैं थोड़ा बिज़ी था, इसलिए पिछले तीन हफ्ता में कुछ वीडियो अपलोड नहीं किया। तो आज मैं एक स्पेशल प्रोडक्ट लेके आ गया हूँ। अगर आपको एक router चाहिए तो आपको कौन सा लेना चाहिए और मेरे को ये router कितना प्राइस में मिला, चलिए इस वीडियो में बात करते हैं। ये router आ रहा है D-Link की तरफ से। मैं इस वीडियो में आपको ये router को unboxing और सेटअप करके दिखाने वाला हूँ और बताने वाला हूँ वीडियो का लास्ट में मेरे को ये router कितना में पड़ा। ये एक Dual Band router है। इसमें आपको 5 गीगाहर्ट्ज़ और 2.4 गीगाहर्ट्ज़ दो ही बैंड, दोनों ही बैंड देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों, अभी इसका unboxing स्टार्ट करते हैं। आप जब इसको अमेज़न से ऑर्डर करेंगे तो आपको यही पैकेज में ये router मिलेगा। इधर आपको बिल मिलेगा और इसमें आपको कोई एक्स्ट्रा कवरिंग, आउटर कवरिंग नहीं मिलता। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। चलिए दोस्तों, अभी हम लोग देखते हैं आपको बॉक्स में क्या मिलता है देखने को। जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको एक मैनुअल मिलता है, क्विक इंस्टॉलेशन गाइड, और इसमें आपका मॉडल नंबर भी मेंशन्ड है, A C seven fifty dual band router, और इसका मॉडल है D I R eight zero six I N. फिर इसको साइड में रखते हुए देखते हैं आपको बॉक्स में अंदर और क्या-क्या देखने को मिलता है। आपको एक लैन केबल देखने को मिलता है, जो कि एक कैट सिक्स लैन केबल है। फिर आपको देखने को मिलता है मेन router. ये router आपको D-Link की तरफ से देखने को मिलता है। ये एक ट्रिपल एंटेना router है। जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं, इसमें आपको चार लैन पोर्ट मिलता है और एक इनपुट का वैन पोर्ट मिलता है, और इसमें आपको एक रीसेट का फिजिकल बटन देखने को मिलता है और एक पावर का पोर्ट मिलता है। दोस्तों चलिए देख लेते हैं आपको बॉक्स में क्या मिलता है। आपको बॉक्स में ये router देखने को मिलता है और आपको एक वन मीटर का कैट फाइव केबल देखने को मिलता है और आपको एक पावर एडाप्टर देखने को मिलता है। ये पावर एडाप्टर है ट्वेल्व वोल्ट वन एम्पेयर। यही तीन चीज़ आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है और आपको देखने को मिलता है एक मैनुअल, और इसको आप क्विक इंस्टॉलेशन गाइड भी बोल सकते हैं।
इसमें आपका सब स्टेप बाय स्टेप मेंशन किया है कैसे आप इस router को सेटअप करेंगे। इस router का बिल्ड क्वालिटी प्राइस का हिसाब से ठीक ठाक है, बहुत बढ़िया भी नहीं है और बहुत चीप भी नहीं है। इसका इसका बिल्ड क्वालिटी आपको पूरा प्लास्टिक को देखने को मिलता है और इसमें आपको तीन एंटेना देखने को मिलता है और आपको, आप इसको रोटेट कर सकते हैं इस एंटेना को। ये तीनों एंटेना को आप डिफरेंट डायरेक्शन में रोटेट कर सकते हैं। जैसे आप इसको इधर रोटेट कर सकते हैं, इसको इधर और इसको इधर रोटेट कर सकते हैं। अच्छा कवरेज के लिए आप इसको डिफरेंट डायरेक्शन में रोटेट कर सकते हैं। और आपको इधर एक, इधर कुछ देखने को मिलता है आपको प्लास्टिक का। आप इस router को सीधा करके यूज़ करेंगे तो आपको इधर एक स्टैंड जैसा कुछ मिल जाता है, जिससे आप इस router को ऐसे प्लेस कर सकते हैं, जिससे इसका जो एयर वेंट नीचे है उससे हीट, जो हीट जनरेट होता है router के अंदर, इसका नीचे जो एयर वेंट है उससे ये कूल रह सकता है। ये एक बढ़िया यूनिक फीचर मिल जाता है जिससे आप अपना router को बेस से थोड़ा सा ऊपर रख सकते हैं और जब आपका काम हो जाए तो आप इसको फिर से ऐसे रोटेट करके प्लेन भी ऐसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस router को वॉल में माउंट करना चाहते हैं, इसका भी ऑप्शन है, आप इसको वॉल में माउंट करके रख सकते हैं। और अगर आप किसी प्लेन सरफेस पे इसको यूज़ कर रहे हैं तो आप इस चीज़ को रोटेट करके, आप इस चीज़ को ऐसे रोटेट करके एज अ स्टैंड यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपका router बेस से थोड़ा ऊपर हो। तो चलिए दोस्तों, मैं अभी दिखाने वाला हूँ मैं इस router को कैसे सेटअप करता हूँ। इसका सेटअप प्रोसेस बहुत ही इजी है।
दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं ये मेरा पुराना router है, मैंने इसको चेंज करके मेरा नया वाला D-Link का router को सेटअप किया है। तो मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ इसका सेटअप प्रोसेस। दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं, मैंने, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक यूआरएल दे दूँगा जिससे आप डायरेक्ट आपका router सेटअप पेज में जा सकते हैं D-Link का, जिसमें आपका यूज़र नेम होगा एडमिन और पासवर्ड भी होगा एडमिन। तो आप जैसे उसको ओपन करेंगे तो ऐसा एक पेज आएगा। तो अगर आप इस router को एज अ router सेट करना चाहते हैं तो आप ये वाला फिलअप कर लेंगे, और अगर आप इसको एक Repeater की तरह यूज़ करना चाहते हैं तो आप ये Repeater वाला सेक्शन फिलअप कर लेंगे, जिससे आप अपने router को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो आप जब इसमें आपका सारा डिटेल्स फिलअप कर लेंगे तो आप आपका नेटवर्क प्रोवाइडर को कॉल कीजिए, तो आपको दस, पाँच दस मिनट में आपको एक्सेस मिल जाएगा इंटरनेट का। तो ऐसे आप अपना router सेटअप कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अभी मैं मेरा वर्डिक्ट देने वाला हूँ कि मैंने जो नया router D-Link का लिया है वो कैसा काम कर रहा है। मैं इसको पिछले दो दिन से यूज़ कर रहा हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये TP-Link का मेरा पुराना वाला router है, तो मैंने इसको चेंज करके D-Link का नया router लिया। ये एक सिंगल बैंड router है और इसका मॉडल आप देख सकते हैं T L W R eight four one N है।
इस router को मैंने चार साढ़े चार साल पहले लिया था। अभी ये थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है, कनेक्शन लॉस्ट हो रहा है और ये एक सिंगल बैंड router है और इसमें आपका स्पीड का भी फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा है। सो, मैंने इसको चेंज करके D-Link का ये वाला नया router लिया जो कि है D I R eight zero six one N. ये AC750 मॉडल है इसका। सो, मैंने वो TP link का router को चेंज करके ये D-Link वाला नया router लिया। तो चलिए अभी बात करते हैं क्या आपको ये router लेना चाहिए। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको मेरा बिल में दिखा रहा हूँ आपको कि मेरे को ये router सिर्फ एट ट्रिपल नाइन में मिला। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा router का प्राइस है सिर्फ एट ट्रिपल नाइन। अगर आपको ये router अंडर थाउजेंड मिल रहा है तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। दोस्तों इस router का रेंज उतना अच्छा नहीं है, तो अगर आप बहुत अगर आप कोई थ्री रूम बेडरूम वाला फ्लैट या घर में रह रहे हैं तो इसका रेंज ठीक ठाक है। अगर आप उससे ज़्यादा बड़ा कोई घर में रह रहे हैं तो इसका रेंज उतना अच्छा नहीं है। इसका 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का स्पीड ठीक ठाक है और 5 गीगाहर्ट्ज़ का बैंड का स्पीड बहुत ही अच्छा है। ये router मेरे को सिर्फ 800 में मिला। मैं इस router से सेटिस्फाइड हूँ अब तक का परफॉर्मेंस है। मैं इसको पिछले दो दिन से यूज़ कर रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं अभी आपको लाइव इसका wifi स्पीड टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ। दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं मैंने मेरा D-Link का 5 गीगाहर्ट्ज़ वाला बैंड को इसमें कनेक्ट किया है। तो मैं अभी आपको इसमें लाइव स्पीड टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ इसका वायरलेस का स्पीड कैसा है। मैं ये स्पीड टेस्ट मेरा Realme X7 Max में कर रहा हूँ, जिससे आपको पता चल जाएगा कि इसका स्पीड कैसा है। मैं अपना घर में फोर फोर्टी एम बी मैं अपना घर में फोर्टी एम बी पी एस वाला प्लान यूज़ कर रहा हूँ, जिससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि अगर आप इस router को बाई करेंगे तो आपको अपलोड या डाउनलोड स्पीड कैसा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं मेरा अपलोड और डाउनलोड का स्पीड, मेरा अपलोड स्पीड है 41.8 और डाउनलोड है 32.5, जो कि थोड़ा सा अप डाउन होते रहता है, पर मैं ये स्पीड से सेटिस्फाइड हूँ। मैं अभी आपको वाया लैन स्पीड टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ कि आपको कितना स्पीड देखने को मिलता है। सो, दोस्तों मैं 40 एम बी पी एस का प्लान यूज़ करता हूँ, तो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ इस router का वाया लैन स्पीड मेरे को कितना मिलता है मेरा लैपटॉप में। तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं मेरा पिंग है वन मिली सेकेंड का और डाउनलोड स्पीड है अराउंड फोर्टी पॉइंट एट फोर। मेरे को अराउंड फोर्टी टू तक मिल जाता है डाउनलोड स्पीड और अपलोड स्पीड मेरे को अराउंड थर्टी टू से थर्टी फोर के बीच में मिल जाता है।
वाया लैन, और वायरलेस भी मेरे को सिमिलर स्पीड देखने को मिलता है। आप ये बॉक्स का साइड में देख सकते हैं, ये एक AC750 स्पीड है, डुअल बैंड है, एक्सट्रीम रेंज है, फास्ट ईथरनेट पोर्ट है और मल्टीपल मोड्स है। इसमें आपको कोई भी गीगा पोर्ट्स, इस router में आपको कोई भी गीगाबिट्स पोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आप सोच रहे हैं कि आप वन जी बी पी एस का प्लान यूज़ करेंगे तो आप इस router को मत लीजिए, इसका लैन पोर्ट में आपको वन जी बी पी एस का आउटपुट नहीं देखने को मिलेगा। और ये router आप किसी भी चीज़ के साथ यूज़ कर सकता है, इसको एज आप Repeater भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं बॉक्स का साइड पे मेंशन है कि आप अपना फ़ोन, टैबलेट, पीसी और लैपटॉप कुछ भी इसके साथ यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको ये अंडर थाउजेंड रुपीज़ मिल रहा है तो ये एक बहुत ही बढ़िया डील है। इस router का बिल्ड क्वालिटी मेरे को उतना पसंद नहीं आया है, ये थोड़ा सा चीप क्वालिटी का लगता है बिल्ड क्वालिटी, पर ये router को यूज़ करके मेरे को बहुत ही पसंद आया। इसका दोनों ही बैंड ठीक ठाक काम करता है और इसका रेंज थोड़ा कम है दूसरे router के मुकाबले, बट एज प्राइस के हिसाब से ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। Thanks for watching this video. Please like, share and subscribe.